कमाल है ये मनोरेंजन की दुनिया, यहां कभी भी कुछ भी हो जाता है, and just in case you've missed something, take a look. यहां जुए मीन मारेनारी वा जैटा हो, यहां केना आच, जैटा है, जब स्नीयकरीय मुकुनिया, lavor afterwards, Sp लिख रही हूँ, I love it. I just love it. मैं जिस्कूल में मॉनिटर इसी बनना चाहती थी हमेशा, क्योंकि मुझे बोर्ड पर लिखना होता था I thought for the day है, all we have is now. मैं तो कहूंगी कि यह thought for the day नहीं, यह thought काफी days को लागू पड़ता है मेरे Because I believe that we have to live in the moment and take each day at a time. That's my way of living. मैं हमेशा है सोचती हूँ क्यों क्या पैन करूं, क्या करूं, कुछ करूं Because हम जो पी करते हैं, हम जो भी सोचते हैं, after all होता भही है जो High Court, I mean I call him a lot of names, but Gannu, जो अभी आने वाले है थादे दिन में So, that's why I always live in the moment, take each day at a time and believe कि अल वी हैव इस ना ओट तो आज का सेग्मेंट ना मेरे एवरीडेय शेडियूल से बहुती मिलता जुलता सा है तो थोड़ा से स्पेशल है मेरे ले ये सेग्मेंट तो ये स्पेशल होती है और मेरी हर सुभा ऐसे ही शुरू होती है कि मेरे घर पर ऐसे ही मेने एक छोटा सा ब्लैकबोर रखा हुआ है और अलग-अलग कलर के चौक से मेरे पास और मैं उससे रोज या तो मेरा तू-डू लिस बनाता हूं या फिर एक थौट लिगता हूं जो विछ द्राइव मी तो… इस एक थौट रखाँ लिगता हूं या फिर एक थौट लिगता हूं जो विच रखाँ तो… तो जिन्दगी में कहते है ना कि पल गिनने नहीं चाहिए लेकिन हर पल खुलके जीना ज़रूर चाहिए को फेंस को वेस्ट नहीं करना चाहिए कि यार ये काम आज नहीं है मैं कल करूँ गा इसको कॉल मैं आज नहीं कल गा कि मेरा बेस्स फ्रेंट है यह सकते। तो मेरा बेसरेंट है ऑमकार असरुन का दोस्त है यह सीनियर केईशा में वह साथ में यह हमेशा मेक शूर करता है कि यह रोज रात को मुझे कॉल करेगा, और मैं मिसकर दूख डूग तो आसके दो भी बज़े हो तो क्यों न तो I think कभी-कभी इन चीजों को taken for granted नहीं लेना चाहिए तो call back करना या अपनी mom को I love you कहना यह चीजों को कभी टालना नहीं चाहिए So don't waste time because time is what a life is made up of और तो महा आपकी आपकी नाइफ बनती चुटी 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 moments है नो तो आप जब भी ऐसे पीछे देख्ते है तो पलाट कर सुचते है यार स्कूल में कितनी मस्ती की थी यार वो कालेज के कैमपस में वहां पे बैटके आम लूग मस्ती करते थे वहां पर बैठके हम लोग बंक करते थे, वहां पर कैंटीन में जाके समोसा खाते थे So, yeah, it is always about never ever taking anything for granted and always enjoying every moment ABP News आपको रखे आगे